क्या भारतीय जनता पार्टी के सभी विधायक, सभी सांसद दूध के धुले हुए हैं? फिर से अब चुनाव आ रहा है, फिर से कर रहे हैं।
नमस्कार, ek news 24 देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ दिव्या सिंह। लालू परिवार और उनके करीबियों पर ईडी और सीबीआई की छापेमारी के बाद से बिहार के सियासत में भूचाल आ गया है, आप कह सकते हैं। लगातार जो बयानबाजी है वो देखने को मिल रही है। जो सत्ता पक्ष के लोग हैं वो लगातार लालू परिवार की तरफ से बोलते नजर आ रहे हैं, उनके सुरक्षा को लेकर खासा ध्यान देते नजर आ रहे हैं। जिस तरीके से उनकी गर्भवती बहू को परेशान करने का मामला सामने आया, उस पे भी काफी नाराज होते दिख रहे हैं। वहीं अगर विपक्ष वालों की बात करें तो विपक्ष के लोगों का ये कहना है कि सीबीआई और ईडी अपना काम कर रही है। बता दें इसी बीच जो कांग्रेस विधायक हैं Ajit Sharma, उनका भी बयान सामने आ गया है। जब पत्रकारों ने उनसे सवाल पूछा कि सीबीआई और ईडी की कार्रवाई लगातार देखने को मिल रही है लालू परिवार और उनके करीबियों पर, तो साफ तौर पे Ajit Sharma ने यह कह दिया कि क्या सिर्फ विपक्ष वालों के साथ ही सीबीआई और ईडी इस तरीके की कार्रवाई करती है, तो क्या यह सही है? क्या भारतीय जनता पार्टी के जितने नेता हैं, मंत्री हैं, वो सब दूध के धुले हुए हैं? साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि जब जब चुनाव आता है बीजेपी इस तरीके का काम करती नजर आती है, क्योंकि उनका मकसद सिर्फ परेशान करना होता है। आप खुद ही सुनिए क्या कुछ कह रहे हैं अपने बयान में Ajit Sharma.
की कार्रवाई हो रही है, तेजस्वी प्रसाद यादव और लालू परिवार के तमाम लोगों को पूछताछ की जा रही है, क्या कहिएगा इस तरह की जो कार्रवाई हो रही है?
ये तो पहले हम आप लोग से पूछेंगे, क्या विपक्ष के लोगों में ही सिर्फ सीबीआई, ईडी और आईटी का रेड होगा? क्या भारतीय जनता पार्टी के सभी विधायक, सभी सांसद दूध के धुले हुए हैं? ये तो आप, वही तो आप लोग को चिंता करनी है। और ये खामखा चुनाव का वक्त है, जब आने वाला सत्रह में उन्होंने किया, कोई कार्रवाई नहीं हुई, जांच हुआ, सब हुआ, फिर से अब चुनाव आ रहा है, फिर से कर रहे हैं। जनता सब देख रही है। और आपको बता दें, क्या भारतीय जनता पार्टी इसी तरह अगर विपक्ष को तंग करती रहेगी खामखा, तो जनता उनको उखाड़ दो हज़ार चौबीस में फेंकेगी और उनकी सरकार बेदखल होगी।
सुशील मोदी कह रहे हैं कि नीतीश कुमार खुश है, tejashwi yadav अगर जेल चले जाएंगे तो सीएम का रास्ता साफ रहेगा।
ये तो आदरणीय सुशील मोदी से आपको पूछना चाहिए वो क्या बोल रहे हैं। जब आदरणीय नीतीश कुमार जी बोल रहे हैं कि हम महागठबंधन में हैं, तो फिर उनके बोलने का मतलब क्या रह जाता है? भारतीय जनता पार्टी सिर्फ बोलती है, करना नहीं जानती है। चाहे वो नौकरी देने की बात की हो युवकों को, चाहे महंगाई कम करने की बात हो, सिर्फ सुनते रहिए दो हज़ार चौदह से, जमीन पर कोई काम नहीं और सिर्फ विपक्ष को तंग करने का काम है। जनता सब देख रही है।
तो देखा आपने, Ajit Sharma ने साफ तौर पे ये कहा है कि क्या भारतीय जनता पार्टी के जो लोग हैं, जो मंत्री हैं, जो नेता हैं, वो सारे दूध के धुले हुए हैं? क्या सिर्फ कार्रवाई विपक्ष के लोगों पे ही होनी चाहिए, उन पे नहीं होनी चाहिए? और जब जब चुनाव आता है इस तरीके की हरकत की जाती है। बता दें कि इससे पहले भी इस मामले को लेकर बहुत सारे मंत्री नेताओं के बयान सामने आए हैं। खासकर अगर बात करें तो आरजेडी सुप्रीमो ने भी इस पर अपनी प्रतिक्रिया दी थी, ट्वीट करके बीजेपी पर जमकर निशाना साधा था। वहीं बीजेपी पर बिहार के उप मुख्यमंत्री tejashwi yadav ने भी निशाना साधा था। राबड़ी देवी से जब पूछा गया इस मामले पर तो उन्होंने गुस्से में जवाब दिया और ये तक कह दिया कि मुझे इस बारे में कुछ नहीं बोलना। तो इस वीडियो में फिलहाल के लिए इतना ही। तमाम अपडेट्स के लिए आप बने रहिए news 24 के साथ। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, साथ ही हमें कमेंट करके बताइए कि आपको हमारी खबर कैसी लगी।